प्रभावी थे उनकी जमीन डुबान में आया और सरकार के दुआरा अभी तक इन परिवारों को मौज़ा नहीं दिया गया है तोटल तेविस किसान परिवार है जिनकी जमीन खरकरा मोधी पाट नदी है इसको खरकरा परियोजना के तहत उसमें एनिकड बनाया गया तो उसमें से कुछ हिस्सा राजनाद गौण डिष्टिक के ग्राम बुची भर्दा में आता है कुछ हिस्सा हमारे हां बालोग जीले के ग्राम बम्नी में आता है तो बुची भर्दा में सर्वे हुआ सर्वेया रायत है इस्टीमेड बना उस समय बम्नी चुकी बालोग जीला पड़ता है कि किस वज़े से बम्नी का सर्वे नहीं हो पाया और बमनी का सरवे नहीं हो पानी की वज़ासे किसी भी किसान को उसमें छती पूर्ती रासी नहीं मिल पाई है पूर्व में जिन किसानों की जमीन डुबान में आई हुई है वर्तमान इस्तितिम वे अभी तक पानी से भारा हुआ है वक्ता हैं उसमें कास्ताकारी नहीं हो पा रही है लेकिन किसान उसमें चाहें अलग अलग कैसान की अलग अलग जमीन है मेरी खुद की जमीन जैसे में 30 डिस्मिंल की मेरी जमीन उसमें हम लोग सबस्र Alde कि ख्यृती का कर थैं पाजय 25 शे लेक्राइब्ली इप लेकिन वो विगत 5 साल से चुकि पानी पूरा भरा हुआ है तो वो मुनाफ़ा भी हम नहीं ले पा रहा है HDM साब के पास में जानेक बात भी अब डारेक्ट उनसे तो बात नहीं हो पाती तो बाबू से बात होती है बाबू बोलते हैं कि आपकी प्रक्रिया भी चल रही है जाच पर ताल चल रहा है लेकिन इस बात को भी डेड़ साल हो गया अब हमारी टोटल जमीन टू पाइंट फो टू है तियर मतलब लगभग साड़े छे साथ एकड़ के आसपास की सानों की जमींज है अधी प्रभावित है और इसका हमने तीन बार मुख्यमंत्री के पास गये लगभग चार से पांच बार जंदर्शन जिला कलेक्टर बालोग जाके आ चुके हैं ले तो हमको भी विश्वास है कि मिलेगा लेकि कब तक मिलेगी और क्या होगा यह अभी कुछ कहाने जा सकता तो ऐसी हम किसानों की व्यथा है इस वीडियो को मैं इसलिए बनाई हूँ कि वीडियो देखने वाले लोगों से अपिल करती हूँ कि प्रभावीत किसानों का मौजा दिलाने में मदद करें जिला कलेक्टर बालो सरांस मित्तल का नंबर है 756-726-9900 इस नंबर में काल करें और दबाव बनाएं मैं भान साहू 36 गार इंडिया अनहर्ट के लिए